सो now Brightcom group, अब देखिए आज जो मैंने कहा था आज एक इंपॉर्टेंट डे है, आपकी दो चीजें एक साथ होने वाली थी। एक तो बहुत बड़े स्ट्रक्चर से आप बाहर निकलने वाले थे, दूसरा आपका 50 डेमा। यहाँ पर क्या हुआ है जरा समझते हैं। अच्छे खासे वॉल्यूम के साथ चल रहा है, अच्छा खासा यहाँ पर जो है इंटरेस्ट देखने को मिल रहा है अपर सर्किट के लेवल पर भी। तो ये रहा वो एक साल की पूरी की पूरी स्ट्रक्चर की बात, यहाँ पर हम लोग कई बार कर चुके हैं। आज क्या हुआ है, आज पूरे स्ट्रक्चर से आज हम बाहर निकलते हुए नजर आ रहे हैं। ये पूरा एक साल का ढांचा है, इसी के अंदर ब्राइटकॉम ग्रुप चलता रहा। सबसे ज्यादा ये रहा आपका, देख रहे हैं ना किस तरीके से, आप जरा देखिए गौर से, यहाँ पर आपको समझ में आएगा। एक दो तीन चार पाँच, पांच बार, फाइव टाइम्स यहाँ पर जो है ना कोशिश करी है ब्राइटकॉम ग्रुप ने इस अपर लाइन को तोड़ने की, नहीं तोड़ पाया। क्या देखने को मिल रहा है आपको, उसी जैसे ही वो ऊपर की लाइन पर आता था टूट जाता था, नीचे आ जाता था। तो यहां पर ब्राइटकॉम ग्रुप ऐसे फंसा हुआ था एक स्ट्रक्चर में, बीच में फंसा हुआ था। अब जैसे ही यहां पर अपर या लोअर लाइन टूटनी थी, यहां पर ब्रेकआउट हो जाता, तो लोअर लाइन भी ब्रीच हुई और जो स्ट्रॉन्ग लोअर लाइन थी वो भी ब्रीच हुई और वहां से भी रिकवर हुआ और अपर लाइन भी अब इस वक्त तोड़ चुका है। अब थोड़ा और गौर से समझिए, यहां पर आपका ये रहा और यहां पर कैंडल अब जो है ना वो ट्रेंड लाइन से ऊपर बंद हो चुकी है। आज कल की बात करें तो कल देखिए किस तरीके से लाइन के पास ही आपका जो क्लोजिंग था, बिल्कुल क्लोजिंग। आज हो सकता था कि आज गिर जाता ये स्टॉक, लेकिन आज मजबूती के साथ चला, मजबूती के साथ क्लोजिंग यहां पर मिली है देखने को। दूसरी बात, मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, 50 डे में आपका जो ग्रीन लाइन देखने को मिल रही है वो एकदम आप देखिए ट्रेंड लाइन के पास आ चुकी थी। 50 डे में आपका यहीं पर था, ये आपका लेवल था, पंद्रह रुपए पचानवे पैसे के ऊपर निकलना था। कैंडल कहाँ हुई है आज, 50 डेमा के ऊपर बंद हुई है। Most most and most important thing यही है, सबसे बड़ी बात, 50 डेमा को हमने कैच कर लिया। कल अगर क्लोजिंग और मिल जाए इसके ऊपर तो ये समझिए बिल्कुल सही डायरेक्शन में स्टॉक यहाँ पर कहीं ना कहीं चल पड़ा है, बहुत सही। यहाँ पर शायद रुकने का नाम ना ले, 50 डेमा को क्रॉस कर देना, आप समझ सकते हैं। अगर आप मार्केट में 3-4 साल से हैं, जब भी हम बात करते हैं, जब भी कोई बात करता है 50 डेमा को क्रॉस कर दिया है, स्टॉक कहीं ना कहीं आपका 100 डेमा की ओर चले, चलने के लिए तैयार रहता है। और अभी भी कोई टेंशन की बात नहीं है, यहाँ पर लगने को 4 से 5 अपर सर्किट और लग सकते हैं यहाँ पर। क्यों? यहाँ पर आरएसआई आपका अभी भी 60.29 की वैल्यू पर है, 60.29, कोई दिक्कत की बात नहीं है, चलने पर आया तो चल सकता है, यहाँ पर कोई दिक्कत की बात नहीं। इक्कीस रुपए अगर टू, जो 100 डेमा की हम बात कर रहे हैं वो इक्कीस रुपए साठ पैसे या सत्तर पैसे के आसपास कुछ पड़ता है, राइट। तो वो इक्कीस रुपये साठ पैसे या इक्कीस रुपये पचास पैसे तक जा सकता है ये स्टॉक। कितने अपर सर्किट चाहिए? चार पाँच पाँच छः शायद अपर सर्किट चाहिए होंगे। तो आपका आरएसआई तैयार है, न्यूट्रल है। हालांकि ध्यान रखिएगा आरएसआई ओवरबाउट की ओर चल पड़ा है, अभी है नहीं लेकिन चल पड़ा है। तीन इंडिकेटर जो है ना, CCI William money flow index, वो कह रहे हैं ओवरबाउट में, लेकिन हम उनकी सुनते नहीं है, हमें चाहिए आरएसआई। आरएसआई आप ये मत कहिएगा कि न्यूट्रल है इसीलिए आप कह रहे हो। RSI is the most powerful indicator. अगर आप देखें तो आपको आरएसआई का यूज ज़रूर करना चाहिए। कोई भी स्टॉक हो आपको आरएसआई का यूज़ करना चाहिए, आपको बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट दिला सकता है कुछ कुछ समय बाद आरएसआई आपने समझना सीख लिया तो। और मुबारक हो, आज दूसरा दिन है तीन हजार करोड़ के मार्केट कैप के ऊपर। ये बहुत बड़ी बात है। कंपनी अब है तीन हजार तीन सौ पचास करोड़ रुपए की यहाँ पर मार्केट कैप वाली कंपनी बन चुकी है। जितनी बड़ी मार्केट कैप वाली कंपनी बनेगी, ये जो मंदड़िए और ये तेजड़िए जो रहते हैं, जो यहाँ पर फंड वाले हैं, उनको काम करने का मौका बहुत बहुत कम मिलेगा। ये बात ध्यान रखिएगा, क्योंकि जितना ज़्यादा मार्केट कैप होगा उतना ही ज़्यादा ये लोग पीछे हटेंगे। क्योंकि यहाँ पर ना पहले अगर इनके पास फंड है डेढ़ सौ करोड़ रुपए का, तो यहाँ पर ऑलमोस्ट यहाँ पर कितना परसेंट हो गया, ऑलमोस्ट टेन परसेंट फाइव परसेंट के आसपास, पाँच परसेंट उनके पास कैपिटल डरा है। मतलब पाँच परसेंट है वो तो ब्राइटकॉम ग्रुप को हिला के रख देंगे। तैंतीस हज़ार करोड़ का मार्केट कैप होगा, वो एक सौ इक्यावन करोड़ रुपए वो कुछ भी नहीं होगा उनके लिए, समझ रहे हैं ना। तो ये बात है, बहुत ज़्यादा वो नहीं होगा। तैंतीस हज़ार करोड़ की मार्केट कैप वाली कंपनी अगर बन जाती है, जो कि आगे बननी है वो तो क्लियर है, लेकिन जितना बड़ा मार्केट कैप होगा, ऐसे जो फंड है, छोटे छोटे फंड है, वो पीछे ही रह जाते हैं। और रिकवरी स्टार्ट है, अभी कोई रिटर्न नहीं है, रिकवरी है ये, रिटर्न तो बाद में बनेगा, अभी तो रिकवरी हो रही है। 2.45 का पी रेशियो अब आपका आया है, बहुत अच्छी बात है, लोएस्ट लेवल पर था, बहुत सही। आपका बुक वैल्यू ध्यान रखिए बत्तीस रुपए इस स्टॉक की रियल वैल्यू है, अगर आप नापे तो बत्तीस रुपये बुक वैल्यू तो एटलीस्ट रहना चाहिए ना, तो उतना तो होना ही चाहिए। और आप एफएल की बात करते हैं, एफएल का कम, कम, जो कंपैरिजन है मार्जिन और बाकी वगैरह वगैरह, उसके ऊपर हम लोग कल या परसों बात करेंगे अच्छे से, एफएल और ब्राइटकॉम ग्रुप को कंपेयर करके ज़्यादा बेहतर रहेगा, आपको समझ में आएगा। हालांकि बीसीजी की यहाँ पर डेट अभी नहीं आई है, जल्द से जल्द डेट आ जाए Q4 की तो और भी ज़्यादा यहाँ पर इंटरेस्ट बढ़ जाए और इस स्टॉक को यहाँ पर इक्कीस रुपये छिहत्तर पैसे को पार करने में आसानी और हो जाए अगर Q4 की डेट आ जाए। और आज शंकर शर्मा जी का ट्वीट तो आपने देख लिया होगा, हर दिन किसी ना मतलब एक दो दिन छोड़कर इनके ट्वीट आ ही जाते हैं अब, राइट। तो वो पूरा सपोर्ट में है, वो आ, आ, एक है ना अनऑफिशियली आपके सपोर्ट में खड़े हैं, वो आपको कुछ ना कुछ तरीके से समझाते रहेंगे। तो ये बहुत अच्छी बात है, आपको सपोर्ट मिल रहा उनका, अच्छे से यहाँ पर जो है समझने की कोशिश करिए। लिखा क्या है जरा समझते हैं। तो उन्होंने कहा है जो फॉलिंग नाइफ है, गिरता हुआ चाकू है, उसे पकड़ने की कोशिश ना करें। लेकिन ये सब सिर्फ बातें हैं, रियलिटी में कई तरीके के मेथड होते हैं फॉलिंग नाइफ को पकड़ने के, कैच करने के।
तो वही यहाँ पर कह रहे हैं, ये स्टॉक से ही रिलेटेड है। जब गिर रहा था तो कितना सारा मामला हमारे सामने आ रहा था। ब्राइटकॉम ग्रुप ये रेड फ्लैग, ये फ्लैग, वो फ्लैग, फलाना फ्लैग, तो ये सारी चीजें आ रही थी, राइट। आप सबकी बोलती बंद है, कोई अब आगे आकर नहीं बोल रहा है और सब आप पॉजिटिव वे में बात कर रहे हैं सारे के सारे। आप देखिए सुर किस तरीके से बदले हैं। तो वही चीजें होती है, जब गिरता है तो सब। आजकल नेगेटिव कमेंट भी नहीं आ रहे, आजकल कोई नेगेटिव वाले ही नहीं आ रहा है, पता नहीं अच्छा नहीं लग रहा, थोड़ा सा नेगेटिव वाले आ जाए तो मजा आ जाए। सो ये रहा है यहाँ पर ना Shankar Sharma जी का ट्वीट, समझने की कोशिश करिए, कई सारे मेथड होते हैं। अब इसका मतलब ये नहीं कि इन्होंने खरीदारी कर ली, पता नहीं खरीदारी करी होगी या कुछ भी किया होगा, वो तो नेक्स्ट क्वार्टर में ही पता चलेगा, लेकिन इस वक्त यहाँ पर यही है। तो भैया आपको ये सीधी सी बात समझनी है, अगर आपको यहाँ पर समझ में आता है, आप टीसीएस की ओर देखिए, इन्फी की ओर देखिए, ये आपको डबल होते हुए नहीं दिखेंगे नियर टाइम में। पाँच साल की भी बात करें तो नाइन्टी परसेंट, नाइन्टी तो बहुत ज़्यादा कह दिया भाई, पॉसिबिलिटी यहाँ पर बहुत बहुत लो है कि आपका यहाँ पर टीसीएस डबल हो जाए पाँच साल। आप कैसे कह सकते हैं? वो पंद्रह लाख की कंपनी, पंद्रह लाख करोड़ की कंपनी, वो डबल हो जाएगी, वो तीस लाख करोड़ की हो जाएगी, नो डाउट हो जाएगी आगे चलकर, लेकिन पाँच साल के नियर टाइम में ना बहुत कम लगता है। इन्फी की बात करें पाँच साल, मतलब ये इन्फी तो खैर टीसीएस से छोटी है, पाँच साल में ये तो टीसीएस के बराबर बन सकती है, लेकिन फिर भी अब टीसीएस में आप इन्फोसिस में बनाएं तो देखें तो आपको वो पैसा नहीं बनता हुआ दिखेगा जो स्मॉल कैप और मिड कैप में बनता हुआ दिख सकता है। तो सीधी सी बात है, पैसा बनाना है, रिस्क लेना ही पड़ेगा। ये मार्केट है, पहला उसूल है रिस्क, बस जिसने लिया उसको रिवॉर्ड है। अब जिसने लोएस्ट लेवल पर ले लिया होगा नौ रुपये पैंतीस पैसे पर, मुझे यहाँ पर ध्यान है और हम लोग बात कर रहे थे और यही बात करी थी कि यहाँ से घूम गया तो घूम गया, पुराना डेटा हिसाब से देखा था हम लोगों ने तब, तो वो नौ रुपये पैंतीस पैसे पर जिसने भी ले लिया होगा सात रुपये ऑलमोस्ट डबल के आसपास आ चुका है, डबल हो चुका उसका पैसा। तो आप समझ रहे हैं, और वो बेचने का नाम नहीं लगा। और यहाँ पर क्या करना है, वो नौ रुपये पैंतीस पैंतीस पैसे वो हिस्ट्री हो चुकी है। अब गया वो दो तीन रुपए वाले वो चिंदी पिंडी लोग वो गए। तो ये ध्यान रखिए, तो पैसा बनाना है तो रिस्क लेना पड़ेगा और वो इन्हीं स्टॉक्स में बनेगा। जब भी स्टॉक्स के अंदर दिक्कत आती है उसको समझकर ही पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट करना चाहिए, दिक्कत सही भी हो सकती है, लेकिन हाँ एट द एंड वही एक बात, फॉरेंसिक ऑडिट पर ही हमारी सारी नज़रें टिकी हुई हैं। बस ये फॉरेंसिक ऑडिट हमारे फेवर में आ जाए बस, फिर तो कोई टेंशन की बात नहीं है। सो उम्मीद आप पूरी बात यहाँ पर समझ गए होंगे। आपका क्या कहना है इसके ऊपर कमेंट सेक्शन में कहिए, और अगर आपको वीडियो में प्रॉब्लम है, कुछ पूछे कुछ बताना, कुछ कहना है तो प्लीज कमेंट सेक्शन में कहिएगा। और अब वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।